Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो लेटेस्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर महाराष्ट्र लोक सेवा आयोग MPSC की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आई है, जो कि यहाँ पर सहायक प्राध्यापक यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर की ये वैकेंसी यहाँ पर रहेगी, जहाँ पर अलग-अलग ब्रांचेज के लिए यहाँ पर जो है सिविल, इलेक्ट्रिक, मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर वैकेंसियाँ निकाली गई है, जिनकी भर्ती हालांकि इन्होंने सीधी भर्ती के तौर पर यहाँ पर ये दे रखी है, लेकिन इसके अलावा कुछ यहाँ पर साथ ही terms condition and additional guideline भी है, तो उसी के बारे में हम आगे यहाँ पर बात करेंगे। तो टोटल वैकेंसियों की बात करें तो यहाँ पर 149 टोटल वैकेंसी यहाँ पर ये निकाली गई है असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट पर, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो सर्वसाधारण वुमेन्स, खेलकूद वालों के लिए, अनाथ एंड दिव्यांग, जो रिजर्व कैटेगरी वाइज सभी तरह के यहाँ पर जो महाराष्ट्र की कैटेगरीज है उनके हिसाब से यहाँ पर टोटल इन पोस्टों को यहाँ पर जो है डिवाइड किया गया है। तो वो चीज़ एक बार यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप किसी स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए यहाँ पर जो ये चीज़ काम की है तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर देख लें। तो अभी हम आप, यहाँ पर हम चेक करेंगे कि जो यहाँ पर अलग-अलग सब्जेक्ट वालों के लिए यानी कि स्ट्रीम जो भी यहाँ पर आपका सेक्टर है उससे यहाँ पर जो वैकेंसियाँ निकाली गई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिविल इंजीनियर्स के लिए टोटल यहाँ पर जो है आपको थर्टी सिक्स वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके साथ ही साथ यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स के लिए भी यहाँ पर जो वैकेंसियाँ है, प्लस इसी के साथ ही आप कंप्यूटर साइंस वाले एंड अदर जो भी है काफ़ी सारी वैकेंसियाँ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपको क्लियर है कि यहाँ पर सिविल इंजीनियर्स के लिए जो वैकेंसी है वो थर्टी सिक्स वैकेंसी है, तो अपॉर्चुनिटी बहुत बढ़िया यहाँ पर आप लोगों के लिए रहने वाली है। तो अप्लाई करने से पहले सबसे पहले आप ये डेट्स पर एक बार नज़र डाल लें। डेट जो यहाँ पर है वो पाँच सितंबर से लेके पच्चीस सितंबर की डेट यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए रहेगी। साथ ही यहाँ पर फीस पे करने का भी यहाँ पर जो टाइम है वो इन्होंने यहाँ पर दे दिया है पच्चीस सितंबर का। यहाँ पर जो जैसे कि आप ऑनलाइन भरते हैं फीस, तो साथ ही इन्होंने ऑफलाइन का भी एक इन्होंने ऑप्शन दिया हुआ है एस बी आई पे के माध्यम से, लेकिन आप यहाँ पर ऑनलाइन को ही जो है कंसिडर करें ताकि जो है बाद में आपको किसी तरह की दिक्कत ना हो। जब भी फॉर्म भरें, जब इनके बताए गए मोड से डायरेक्ट ऑनलाइन यहाँ पर जो है आप पेमेंट कर पाएंगे। तो आगे बात करें यहाँ पर, तो जैसा कि इन्होंने ऊपर जो रिजर्वेशन कैटेगरी के बारे में पूरा डिटेल इन्होंने दे रखी थी, उसी की यहाँ पर ये पूरी गाइडलाइन इन्होंने यहाँ पर दे रखी है किस तरह से यहाँ पर जो रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट है वो यहाँ पर जो है अलग-अलग टाइप के जो यहाँ पर रिजर्वेशन है, जैसे कि यहाँ पर खेलकूद आरक्षण हो गया, दिव्यांग आरक्षण हो गया एंड अनाथ आरक्षण, जो भी यहाँ पर दे रखे थे उन सभी के ऊपर गाइडलाइन है, तो वो आप अपने अपने हिसाब से यहाँ पर चेक कर लेना। तो <clears throat> वेतन स्तर की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो है लेवल टेन के हिसाब से यहाँ पर जो बेसिक वेतन जो मिलेगा वो यहाँ पर लगभग आपको अट्ठावन हज़ार रुपये यहाँ पर जो है बेसिक सैलरी यहाँ पर रहेगी। ये जैसे कि इन्होंने यहाँ पर दे रखा है सत्तावन हज़ार आठ सौ, तो यानी अट्ठावन हज़ार की तो बेसिक सैलरी है, जिसमें यहाँ पर जो है जो भी यहाँ पर अलग अलग जो अलाउंस वगैरह यहाँ पर रहते हैं सारे मिलाकर जो है आपको सैलरी और यहाँ पर अलग से मिलेगी। ये यहाँ पर ध्यान रखें कि यहाँ पर जो बेसिक सैलरी होती है लेवल टेन की वो यहाँ पर लगभग अट्ठावन हज़ार यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पर जो है सैलरी आपकी यहाँ पर रहेगी। एज की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर जो यानी कि जो अलग अलग कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर रहते हैं रिलैक्सेशन, उसके हिसाब से यहाँ पर जो एज इन्होंने दे रखी है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिव्यांग उम्मीदवारों की यहाँ पर जो है इन्होंने 45 दे रखी है। इसके अलावा जो है जो अनरिजर्व की एज है वो यहाँ पर 38 ईयर की यहाँ पर मैक्सिमम है। इस तरह से यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज जो यहाँ पर दे रखी है रिजर्वेशन वालों की प्लस यहाँ पर नॉर्मल कैंडिडेट सभी की मिलाकर यहाँ पर जो है उसके हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो जो आपकी यहाँ पर एज यहाँ पर रहेगी वो इन्हीं के हिसाब से यहाँ पर मांगी गई है। तो आप अपनी कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो है चेक कर सकते हैं किस कैटेगरी में आप आते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की। तो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में B E B tech, B S C and M E M tech, M S आप यहाँ पर आपसे मांगा गया है एम एस एम टेक। तो यहाँ पर सीधा सा मतलब है, इसको आप यहाँ पर समझें कि जैसे कि यहाँ पर इन्होंने दे रखा है relevant branch with first class, तो यानी कि आपकी रिलेवेंट ब्रांच का मतलब हो गया कि ऊपर आप जिस भी सब्जेक्ट से या जिस स्ट्रीम से आप ऊपर जो अप्लाई करने वाले हैं, जो डिटेल थी यहाँ पर, अगर आप सिविल इंजीनियर से हैं तो आपके पास सिविल इंजीनियरिंग से B E B tech and M E M tech यहाँ पर आपके पास होना चाहिए। तो अब यहाँ पर बात करें जैसा कि इन्होंने सिलेक्शन की प्रोसेस यहाँ पर दे रखी थी, तो उसके लिए जो है ये वाली जो चीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा मायने यहाँ पर रखेगी, क्योंकि यहाँ पर जो डायरेक्ट सिलेक्शन है वो यहाँ पर आपकी हायर एजुकेशन, साथ ही यहाँ पर जो हायर परसेंटेज प्लस यहाँ पर अगर आपको कोई एक्सपीरियंस है तो वो भी आप ज़रूर से यहाँ पर लगाएं उसके आधार पर। तो इस तरह से यहाँ पर कुल मिला के जो ये बी ई बी टेक यहाँ पर दे रखी है ये यहाँ पर केवल बेसिक एजुकेशन है। इसके आधार पर जब अगर डायरेक्ट सिलेक्शन होता है तो आपको इंटरव्यू में बुलाने की यहाँ पर कोई भी गारंटी नहीं है। यहाँ पर जो प्रायोरिटी यहाँ पर दी जाएगी, फर्स्ट प्रायोरिटी वो यहाँ पर हायर एजुकेशन वालों को दी जाएगी इन केस ऑफ जो डायरेक्ट यहाँ पर सिलेक्शन होता है तो, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पर जो है अप्लाई करें अच्छी तरह देख के, क्योंकि यहाँ पर जो डायरेक्ट सिलेक्शन का जो रूल है वो तभी लागू होगा जब नंबर ऑफ एप्लीकेशन जो है कम रहती है। तो हालांकि जिस तरह से कंपटीशन को हम देखें तो नंबर ऑफ एप्लीकेशन जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर रहने वाली है। तो यहाँ पर चांस यही है कि जो है इन्होंने जो गाइडलाइन दे रखी है उसके हिसाब से यहाँ पर जो है टेस्ट ज़रूर होगा।
तो उसके बारे में आगे मैं यहाँ पर बात करते हैं। बाकी यहाँ तक आपको जैसे आपने देख लिया यहाँ पर जो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। सिक्सटी परसेंट मार्क जो है यहाँ पर मिनिमम जो फर्स्ट क्लास है उसके हिसाब से यहाँ पर रहने चाहिए। बाकी यहाँ पर जो कुछ जो सी जी पी ए स्कोर वाले कैंडिडेट रहते हैं वो जो मतलब किस तरह से उनके यहाँ पर परसेंटेज में काउंट किए जाएंगे नंबर, तो उनका यहाँ पर जो है इन्होंने टेबल दे रखी है, तो वो इस हिसाब से अपना जो स्कोर है उसके हिसाब से यहाँ पर जो परसेंटेज है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर वही जो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर इन्होंने दे रखी थी, किस तरह से सिलेक्शन होगा उसकी गाइडलाइन यहाँ पर दे रखी है टोटल। जैसा कि हमने ऊपर पहले भी बात करी कि यहाँ पर जो है डायरेक्ट यहाँ पर जो है सिलेक्शन होगा, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर अर्जियों की संख्या यानी कि एप्लीकेशंस की संख्या ज़्यादा होती है तो उसके लिए फिर यहाँ पर जो है एक टेस्ट यहाँ पर करवाया जाएगा, अन्यथा यहाँ पर जो भी क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर सीधा यहाँ पर जो है डायरेक्ट इंटरव्यू रहेगा, उसके आधार पर भर्ती होगी। लेकिन अगर यहाँ पर एग्ज़ाम यहाँ पर होता है तो यहाँ पर जो है एग्ज़ाम प्लस इंटरव्यू में जो आपके नंबर यहाँ पर रहेंगे उसके आधार पर फिर यहाँ पर जो है मेरिट लिस्ट बनेगी, अन्यथा यहाँ पर जो है डायरेक्ट सिलेक्शन की तो आपने बात कर ही ली। और इसमें यह भी है कि एग्ज़ाम लगने के बाद फिर यहाँ पर जो है हायर क्वालिफिकेशन का इतना यहाँ पर वो मेजर नहीं करेगा। इसमें फिर आपको टेस्ट में पास होना प्लस इंटरव्यू में अच्छे नंबर लाना भी यहाँ पर अनिवार्य रहेगा। तो यहाँ पर ये अब ये टेस्ट कब होगा, एग्ज़ाम कब होगा आदि जानकारी के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि जब भी इसकी डिटेल्स आएगी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर उसकी अपडेट तुरंत आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जो भी यहाँ पर आगे की प्रोसेस रहती है कि यहाँ पर जो भी टेस्ट रहता है या डायरेक्ट सिलेक्शन रहता है, कुछ भी होने वाला है तो उसकी डिटेल आपको जल्दी से जल्दी यहाँ पर दे दी जाएगी कि यहाँ पर एग्जाम वगैरह में जो आपको मिनिमम परसेंटेज यहाँ पर मार्क के लाने करने हैं आदि की छोटी मोटी यहाँ पर जो बेसिक डिटेल्स रहती है वो यहाँ पर दी गई है। इसी के साथ ही साथ यहाँ पर जब आप अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको किस फॉर्मेट में किस साइज़ में आपको चाहिए होंगे, तो आप ये चीज़ें देखकर इसके हिसाब से आप जो है यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। बाकी अप्लाई करने की प्रोसेस यहाँ पर इन्होंने दे रखी है किस तरह से आप अप्लाई करेंगे, तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो है आप जाकर अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। साथ ही साथ नोटिफिकेशन भी जाकर आप डाउनलोड यहाँ पर कर सकते हैं और पूरी प्रोसेस यहाँ पर एक बार अच्छी तरह देख के सारे डॉक्यूमेंट्सों के बारे में तो ही अप्लाई करें। फीस यहाँ पर देखें तो जनरल कैटेगरी के लिए फ़ीस यहाँ पर जो है टोटल यहाँ पर लगभग चार सौ रुपये के लगभग यहाँ पर रहेगी एंड तीन सौ रुपये के लगभग फीस यहाँ पर जो है अन्य कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर रहेगी। तो वो चीज़ें अच्छी तरह से आप यहाँ पर देख दिखाकर आप जो है अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। अप्लाई आप डायरेक्ट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से ही करें। बाकी किसी भी तरह की कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप इन्हीं की ऑफिशियल वेबसाइट के टच में आप बने रहें या फिर हमें कमेंट करके आप पूछ सकते हैं कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है तो। बाकी की जो भी डिटेल्स आपको यहाँ पर देखनी है उसके लिए आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके पूरी डिटेल यहाँ पर जो है और यहाँ पर देख सकते हैं।
हालांकि इन्होंने यहाँ पर अदर स्टेट, जो अदर स्टेट के कैंडिडेट है उनके बारे में ढंग से कोई चीज़ यहाँ पर जो है इन्होंने इसमें मेंशन नहीं करी है, लेकिन फिर भी अगर उसके बारे में कुछ यहाँ पर रहता है एग्जाम के बाद, हो सकता है एग्जाम जो है मराठी भाषा में हो या फिर जो भी यहाँ पर प्रोसेस रहेगी उसके बारे में आपको बाद में जानकारी मिल जाएगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से न्यू Job अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।